हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका brother knitting machine पर। इस वीडियो में आपको sponge bar चेंज करना बताऊंगा। बहुत सी जगह हम इसको foam बोलते हैं, बहुत सी जगह इसको रोड बोलते हैं, तो हम इसको foam बोलते हैं इस वीडियो के अंदर। तो ये कैसे चेंज की जाएगी ये देख लेना सही तरीके से। डालने का तरीका बिगनर्स को नहीं पता होता, तो स्पेशली उन लोगों के लिए वीडियो है जिसने अभी फ़िलहाल ही में मशीन लगाई है। तो देख लीजिए इसे किस तरीके से डालना है। क्या होता है, कई बार हम जल्दबाजी में इसे जब डालते हैं तो ये मशीनों की जो सुइयाँ होती हैं उसके नीचे से डल जाता है, जिससे कि हमारी सारी सुइयाँ टूट जाती हैं और जो हमारी आर्म प्लेट के अंदर यार्न फीडर होता है उसमें काफ़ी नुकसान हो जाता है। तो आप एक बार देख लीजिए सही तरीके से इसे हम कैसे डालेंगे। तो मैं इसको बाहर निकाल लेता हूँ। जिन लोगों को एक्सपीरियंस है, काफ़ी साल से मशीन चलाते हैं, उनके लिए ये चेंज करना कोई मुश्किल काम नहीं है, बट जो बिगनर्स हैं उनके लिए ये काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है। कई बार क्या होता है कि हम जो ये रोड डालते हैं तो हम सुइयाँ दबाना भूल जाते हैं, जिसकी वजह से कई बार क्या होता है हमारी सुइयाँ टूट जाती हैं, सारी सुइयाँ टूट जाती हैं और जो हमारे आर्म प्लेट के अंदर यार्न फीडर होता है वो ज़्यादा ख़राब हो जाता है, जिससे कि हमारी मशीन में कई तरह की प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। तो उनके लिए स्पेशली ये वीडियो है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, अपना नीडल पुशर या जो हमारी कंघी होती है उससे सुइयों को दबा लेना है और जो रोड है सुइयों के ऊपर से होते हुए दूसरी तरफ बैलेंस कर देनी है, बराबर डाल देनी है। तो ये ध्यान रहे कि जब हम रोड अंदर करेंगे तो हमें नीडल पुशर से सारी सुइयाँ एक साथ दबा लेनी है, इस तरीके से नहीं डालनी है। जिस तरीके से मैंने दिखाया अभी आपको, इस तरीके से क्या होता है ये सुइयों के नीचे से foam चली जाती है। तो ये देखिए वीडियो में भी साफ चमक रहा है वैसे तो कि ये सुइयाँ जो हैं हमारे sponge bar के ऊपर है। तो ये क्या होना चाहिए, जो ये हमारी रोड है sponge bar, तो इसको बिल्कुल सीधा रखना है और फिर सुइयों को दबाते हुए इसको बैलेंस कर देना है दोनों तरफ। तो हमारी क्या होएगा, फिर सुइयाँ नीचे दबी रह जाएंगी और हम मशीन चला सकते हैं। अगर ये एक भी सुई इसके ऊपर रह गई तो वो बार-बार मशीन में प्रॉब्लम करती रहेगी। कई बार क्या होता है इस छोटे सी प्रॉब्लम को हम नहीं पकड़ पाते, तो इस तरह की जल्दबाजी नहीं करनी। तो जब हम इसे अंदर डालेंगे मशीन के तो ये बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, ना कि इस तरीके से। नीडल पुशर की हेल्प से आपको साफ फ़र्क चमक रहा होगा कि ये कितनी ऊपर है। तो हमें लेवल कर लेना है, बिल्कुल सीधी कर लेना है और फिर इसको अंदर कर देना है। या तो हम इसके ऊपर कोई रोड रख लेंगे लोहे की, या फिर हम जो कंघी होती है डालने वाली जब हम बॉर्डर बनाते हैं वो, तो उसे इसके ऊपर रख लेंगे। उससे क्या होगा कि सारी सुइयां एक साथ दब जाएंगी। अगर हाथ से हम इस तरीके से दबाएंगे तो हमें कई बार सुइयां दबानी पड़ेंगी, उससे क्या होता है एक आध सुई छूट जाती है। तो इस तरीके से हम अपनी कंघी सभी सुइयों पर रख लेंगे।
और हम sponge bar को अंदर कर देंगे। तो ये ऐसी प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई भी सुई नहीं छूटेगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करते रहे। बेल आइकन को दबाना ना भूलें न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए। Thank you.